हेलो फ्रेंड्स, मैं हिमांशु थापा एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं pw upsc wallah पे। जी हां दोस्तों, आज हम लोग यहां पर वन शॉट वीडियो में कवर करने वाले हैं indian biosphere reserve. ये एक ऐसा टॉपिक है जहां से कई बार आपको प्रीलिम्स में क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। तो दोस्तों विदाउट वेस्टिंग टाइम हम लोग आज इसका करने वाले हैं स्क्रूटनी और देखने वाले हैं क्या-क्या चीजें आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी है। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहां पर समझेंगे कि biosphere reserve होता क्या है। ठीक है, जो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट चीज हमें समझनी है सबसे पहले वो क्या समझना है कि biosphere reserve क्या है, what is biosphere reserve. तो यहां पर अगर हम लोग बात करें तो आप लोग क्या समझते हैं biosphere reserve के बारे में। biosphere reserve का जो कॉन्सेप्ट है, ये जो चीज है, ये बेसिकली बताती है relationship between man and nature. तो देखिए हम लोग क्या बात करते हैं यहां पर, biosphere reserve is an international designation. याद रखिएगा ये केवल India के साथ नहीं रिलेटेड है, it is an international designation जो कि हमको यूनेस्को ने दी है, हमको मतलब पूरे वर्ल्ड को यूनेस्को ने दी है, for representative parts of natural and cultural landscapes. तो यहां पर आप याद रखिएगा कि ये जो आप Designation दे रहे हैं, it is to the those, it is for the representation of nature and culture. यहां पर ऐसा नहीं समझिए आप कि केवल और केवल ये नेचुरल है, नहीं, आदमी जो है यहां पर, जो मानव है, जो ह्यूमन है, उनका रिलेशनशिप एनवायरनमेंट के साथ है, राइट। तो यहां पर याद रखिएगा कि ये जो आप देख रहे हैं representative part of natural and cultural landscape extending over large areas of terrestrial और कोस्टल मरीन इकोसिस्टम और अ कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ। ठीक है, तो ये लैंड के ऐसे पोर्शन है, it can be a terrestrial landscape, ये एक आपका टेरेस्ट्रियल लैंडस्केप हो सकता है, एक पूरा लैंड हो सकता है। ठीक है, इसके साथ साथ ये ऐसा भी हो सकता है कि हम लोग किसी, अ, इकोसिस्टम, मरीन इकोसिस्टम के बारे में बात कर रहे हो, या हम लोग किसी कोस्ट के बारे में बात कर रहे हो, या दोनों के बारे में, टेरेस्ट्रियल के बारे में भी और हमारा जो कोस्टल या मरीन इकोसिस्टम है उसको कंबाइन करके भी हम लोग बात कर रहे हो। तो ये Designation जो है, ये Designation क्यों दी जाती है, तो यहां पर आप एक चीज समझिएगा, biosphere reserve try to balance the economic and social development and maintenance of associated cultural value, cultural value along with the preservation of nature. तो यहां पर आपको एक चीज याद रखनी है, क्या याद रखना है यहां पर, कि यहां पर किस चीज का मेंटेनेंस हो रहा है, यहां पर किस चीज का सोशल डेवलपमेंट हो रहा है, यहां पर किस चीज का इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है, और इनके बीच में बैलेंस कौन बना रहा है, तो बैलेंस बना रहा है हमारा biosphere reserve. वो कोशिश कर रहा है कि डेवलपमेंट भी हो, इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी हो, वो चाह रहा है सोशल डेवलपमेंट भी हो, लेकिन उसी के साथ साथ वो ये भी चाह रहा है कि किसी एक पर्टिकुलर एरिया में, एक पर्टिकुलर एरिया में वहां का अगर कोई कल्चरल वैल्यू वहां पर है कोई, ठीक है, और वहां पर अगर आपका नेचर बहुत इंपॉर्टेंट है तो इनको भी प्रिजर्व करा जाए नेचर को, और जो हमारे एसोसिएटेड कल्चरल वैल्यूज है उनको भी मेंटेन करा जाए। तो बेसिकली क्या है, मैन और एनवायरमेंट के बीच में जो रिलेशन है उसको, उस इकोसिस्टम को बना के रखना चाहता है क्या, ये biosphere reserve चाहता है। Biosphere reserve are thus special environments, are thus special environments, है ना। किसके लिए special environment? For both people and nature, and are living examples, and are living examples of how human beings and nature can coexist with respecting each other's need. तो यहां पर बेसिकली क्या है, ये biosphere reserve जो है ये एक स्पेशल एनवायरनमेंट है, ये एक स्पेशल लैंडस्केप है। ये लैंडस्केप ऐसा लैंडस्केप है जहां पर हमें देखने को मिलता है कि कल जो हमारा कल्चर है, है ना, जो हमारे, जो आप कह सकते हैं ह्यूमंस हैं, है ना, ह्यूमन बीइंग के कल्चरल वैल्यूज किसी एक पर्टिकुलर एरिया के साथ अटैच होते हैं, तो दोनों आपस में कैसे कोएग्जिस्ट करते हैं, कैसे उस एनवायरनमेंट को ह्यूमंस जो है अपने फायदे के लिए तो यूज करते हैं, लेकिन मेक श्योर करते हैं कि वहां का जो एनवायरनमेंट है वो खराब ना हो, वहां का जो लैंडस्केप है वो डिस्ट्रॉय ना हो। तो ये जो है ये एक इक्वल रेस्पेक्ट है नेचर और मैन के बीच में, वो जो आप देख रहे हैं वही आपका क्या है, वही लैंडस्केप आपका biosphere reserve है। ठीक है, तो हम लोग यहां पर अगर बात करें तो what are the criteria for designation of biosphere reserve. तो हम लोग बेसिकली यहां पर बात करें अगर कि biosphere reserve जो है वो कैसे डेजिग्नेट होता है, तो यहां पर एक चीज याद रखिएगा, a site, a site must contain a protected, a protected and minimally disturbed core area of value of nature conservation. ठीक है, तो आप कैसे, कैसे आप डिसाइड करते हैं कि ये biosphere reserve है? तो biosphere reserve करने के लिए, आप बताने के लिए कि वो एरिया जो है biosphere reserve है, उस एरिया में क्या होना चाहिए, उस एरिया में होना चाहिए यहां पर, यहां पर आपको डिस्टर्बेंसेस नहीं होना चाहिए, वो एरिया जो है वो प्रोटेक्टेड होना चाहिए, मतलब वहां पर जितना भी आपका इकोलॉजिकल वहां पर जो वैल्यूज हैं वो मेंटेन होनी चाहिए, उसमें कोई डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए। और जो आप कह सकते हैं वहां का जो नेचर है, है ना, या वहां की जो इकोलॉजी है उसको कंजर्व, वहां पर कंजर्वेशन होना चाहिए। अब यहां पर आप एक चीज याद रखिएगा, the core area, the core area must be a biogeographical unit. याद रखिएगा यहां पर दो वर्ड यूज करा है, एक है बायो एक है ज्योग्राफिकल। मतलब यहां पर आपका geographical values, maybe it can be you know a marine landform, marine you know ecosystem, ये, ये हो सकता है कि वो टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम है या ग्रासलैंड है या फॉरेस्ट है। ठीक है, तो ज्योग्राफिकल यूनिट तो होना चाहिए, बट वहां पर क्या है, वहां पर आपका बायोलॉजी जो आपका बायो शब्द है, लाइफ भी होनी चाहिए। जैसे मैंने बोला मरीन लाइफ, जैसे मैंने बोला ग्रास, जैसे मैंने कहा फॉरेस्ट, और वहां पर रहने वाले और ऑर्गेनिजम्स, उस एनवायरनमेंट में रहने वाले और ऑर्गेनिजम्स, ठीक है। तो पहली चीज यह है कि जो कोर एरिया है, जब biosphere के बारे में बात करते हैं तो उसका जो कोर एरिया है वो क्या होना चाहिए, एक बायोज्योग्राफिकल यूनिट होना चाहिए, वहां लाइफ होनी चाहिए, ठीक है। And should be large enough, should be large enough to sustain a viable populations respecting all trophic levels, ठीक है। तो यहां पर दूसरी चीज क्या होनी चाहिए, जो कोर एरिया है, कोर एरिया में कोर एरिया इतना बड़ा होना चाहिए, इतना बड़ा होना चाहिए, और वहां पर इतना इकोलॉजिकल आप कह सकते हैं रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए जो कि एक वायबल पॉपुलेशन, एक ठीक ठाक पॉपुलेशन जो है उसको सस्टेन कर पाए। मतलब वो पॉपुलेशन आपकी चलती रहे, ऐसा नहीं है कि वहां पर आपके डियर ज्यादा हो गए तो डियर ज्यादा होंगे तो ग्रासेस खत्म हो जाएंगी, है ना। तो एक ऐसा इकोसिस्टम होना चाहिए कि डियर को भी, लोग डियर की जो पॉपुलेशन बढ़ रही है उसको भी खत्म कर दिया जाए, तो वो कैसे खत्म होगा, तो आपके टाइगर होंगे, राइट। तो यहां पर कहने का मतलब है कि सभी ट्रॉफिक लेवल, सभी ट्रॉफिक लेवल, फिर वो आपका चाहे you know primary consumer हो, सेकेंडरी कंज्यूमर हो, टर्शियरी कंज्यूमर हो, कोई भी आपका है ना, चाहे वो आपके कार्निवोरस हो, हर्बीवोरस हो, सभी ट्रॉपिक लेवल्स के आपका रिप्रेजेंटेशन वहां पर होना चाहिए। कहां पर, कोर एरिया, है ना। तो कोर एरिया एक ऐसा एरिया है, इमेजिन करो एक ऐसा एरिया है जहां पर आपकी लाइफ है ना वो सस्टेन कर पाती है। एंड वो सस्टेन कैसे कर पाती है, क्योंकि वहां पर जो एरिया है वो इतना बड़ा है कि वहां पर आप आराम से रह सकते हैं, ठीक है। जैसे कि एक फॉरेस्ट हो गया, है ना, या एक आप कह सकते हैं एक बहुत बड़ी लेक हो गई, राइट। दूसरी चीज, the involvement of local communities and use of their knowledge in biodiversity preservation. दूसरी चीज, ऐसा एरिया वो होना चाहिए जहां पर आपके लोग हैं, जो वहां के स्थानीय लोग, लोकल कम्युनिटीज जो है, वो अपनी नॉलेज को यूज कर रहे हैं, वो अपनी नॉलेज को यूज कर रहे हैं, किस लिए? नॉलेज को यूज कर रहे हैं बायोडाइवर्सिटी के प्रिजर्वेशन के लिए, बायोडाइवर्सिटी को सुरक्षित रखने के लिए, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए। तो जो आप बात करते हैं, जब हम लोग बात करते हैं biosphere reserve की, तो biosphere reserve में एक वहां की लोकल कम्युनिटी भी होनी चाहिए, जो लोकल कम्युनिटी ये मेक श्योर करती है कि वहां के जंगल या वहां के आप कह सकते हैं ना ग्रासेस या वहां पर जो मरीन वाटर इकोसिस्टम है, सब आपका प्रोटेक्ट रहे। और ज्यादातर आप देखेंगे कि ये जो लोकल कम्युनिटीज होती हैं, ये लोकल कम्युनिटीज अपने रिचुअल बिलीफ से इस फॉरेस्ट को या जो ये बायोडाइवर्सिटी है इसको कंजर्व करती हैं, है ना। बहुत सारे ऐसे इनके एनिमल्स होते हैं जिनको ये लोग मारते नहीं है, जिस पे बिलीव करते हैं कि इसको अगर मार दिया तो हमारी पूरा इकोसिस्टम खराब हो जाएगा। तो तुम सोचो बहुत सारे ऐसे हमारे ऐसे स्पीशीज होती हैं जिनके खत्म होने पे पूरा आपका जो एक आप कह सकते हैं इकोसिस्टम है वो पूरा आपका खत्म हो सकता है, मतलब बायोडाइवर्सिटी आपकी खत्म हो सकती है। तो साइंटिफिकली भी अगर हम लोग देखें तो वो भी सही है। तो वहां के लोकल कम्युनिटीज जो हैं, लोकल कम्युनिटीज ये रिचुअल बिलीफ रखते हैं। बहुत सारे ऐसे बड़े बड़े पुराने पेड़ होते हैं जिनको ये नहीं काटते हैं, है ना। ये मानते हैं कि नहीं ये पेड़ कट जाएगा अगर तो हमारा जो बायोडाइवर्सिटी है या जो, जो हमारा जो एरिया है वो पूरा खत्म हो जाएगा और जिसपे हमारा लाइवलीहुड है वो भी खत्म हो जाएगा और जो हमें आज तक प्रोटेक्शन मिला है वो प्रोटेक्शन खत्म हो जाएगा। तो इनके रिचुअल बिलीफ्स भी जुड़े हुए हैं। तो ऐसा एरिया जहां पर लोकल कम्युनिटीज जो हैं वो जानती हैं, उनके नॉलेज है, उनके नॉलेज है कि कैसे बायोडाइवर्सिटी को मेंटेन करना है, ठीक है। दूसरी चीज, areas potential for preservation of traditional tribal और rural mode of living for harmonious use of the environment, ठीक है। दूसरी चीज, इस एरिया में जो हम बात कर रहे हैं बायोडाइवर्सिटी के बारे में, तो इस एरिया में पोटेंशियल होना चाहिए, ठीक है। किस चीज का पोटेंशियल होना चाहिए? प्रिजर्वेशन का पोटेंशियल होना चाहिए। अब प्रिजर्वेशन में भी अगर हम बात करें तो कौन से प्रिजर्वेशन में भी अगर हम लोग बात करें तो किस चीज के प्रिजर्वेशन में यहां पर होना चाहिए, तो यहां पर याद रखिएगा ट्रेडिशनल ट्राइब या रूरल आपके जो मोड्स ऑफ लिविंग है, है ना, उनका प्रिजर्वेशन होना चाहिए जो कि आपका एनवायरनमेंट को बहुत अच्छी तरीके से यूज कर रहे हैं। तो ये है क्या, ये है हमारे Criteria जो बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड। अब बात आती है क्या, बात आती है कि कौन से आपके तीन मेजर जोन हैं जो कि biosphere में पड़ते हैं, ठीक है। तो biosphere में देखिए सबसे पहले हम लोग बात करेंगे जो अंदर वाला, ये आप देख रहे हैं डार्क ग्रीन में, ठीक है, इसको हम बोलते हैं कोर एरिया। इसी को हम क्या बोलते हैं, कोर एरिया बोलते हैं। तो कोर एरिया के बारे में अगर हम लोग बात करें, कोर एरिया जो सेंटर में एकदम है, आप देख सकते हैं इस, इस रिजर्व, इस साइड के सेंटर में है। तो यहां पर आप बात करेंगे तो it is the most protected, it is the most protected area of the biosphere reserve. It may contain endemic plants and animals. It may contain what? Endemic plants and animals. यहां पर आप अगर देखेंगे तो यहां पर आपको इस, इस कोर एरिया में आपको बहुत सारे क्या मिल जाएंगे, बहुत सारे नेशनल पार्क्स मिल जाएंगे। तो जो नेशनल पार्क होते हैं वो biosphere reserve के कोर एरिया में आपको नेशनल पार्क मिलते हैं बेसिकली, ठीक है। तो कोर एरिया में क्या मिल जाएंगे आपको, नेशनल पार्क्स मिल जाएंगे। कोर एरिया में आपको वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज मिल जाएंगी, ठीक है। तो ये जो कोर एरिया होते हैं यहां पर हमारा wild life sanctuaries, national parks होते हैं जो कि सबसे ज्यादा प्रोटेक्शन जिनमें मिलता है। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि जो नेशनल पार्क्स होते हैं बेसिकली वहां पर कोई भी ह्यूमन इंटरवेंशन वहां पर पॉसिबल नहीं है, वहां पर कोई भी ह्यूमन एक्टिविटीज आप नहीं कर सकते। वहां पे तुम चाहो कि मैं जाके वहां पर फार्मिंग कर लूं तो it is not possible, right. तो नेशनल पार्क सबसे ज्यादा प्रोटेक्टेड होता है जो कि कोर एरिया को रिप्रेजेंट करता है। They conserve the wild relatives of economic species and also represent important genetic reservoirs having exceptional scientific interest, ठीक है। तो याद रखिएगा यहां पर, यहां पर किस चीज का कंजर्वेशन हो रहा है, तो यहां पर कंजर्वेशन हो रहा है of your you know, uh, wild relatives of economic species. और यहां पर ऑल्सो आप याद रखिएगा जेनेटिक रिजर्वॉयर भी यहां पर रिप्रेजेंट होते हैं इस कोर एरिया में।
जिसमें आप साइंटिस्ट बहुत ज्यादा इन्वॉल्व होते हैं, साइंटिस्ट का बहुत ज्यादा इंटरेस्ट होता है, ठीक है। A core zone is a protected region like a national park, like a national park और सेंचुरी या प्रोटेक्टेड या regulated mostly under wild life protection act 1972, ठीक है। जब हम बात कर रहे हैं यहां पर इंडिया के बारे में तो याद रखिएगा कि यहां पर कोर एरिया में क्या आ रहा है, तो आप कहेंगे सर अभी आपने बताया नेशनल पार्क आ रहा है, सेंचुरी आ रही है, या यहां पर वो एरियाज आ रहे हैं जो कि बेसिकली प्रोटेक्टेड है, किसके थ्रू प्रोटेक्टेड है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत, ठीक है। It is kept free from human interference, तो यहां पर ह्यूमन इंटरफेरेंस नहीं है, यहां पर कोई भी ह्यूमन एक्टिविटी आपकी नहीं होती है, ठीक है। अब फिर आता है आपका बफर जोन, फिर आता है आपका बफर जोन। बफर जोन के बारे में बात करें तो यहां पर, यहां पर कुछ लोकल कम्युनिटीज आपकी जो हैं अलाउ कर दी जाती हैं, वहां की स्टेट अथॉरिटीज जो होती हैं वो अलाउ कर सकती हैं अगर वहां की लोकल कम्युनिटीज कैसी हो, लोकल कम्युनिटीज ऐसी हो जो कि प्रिजर्व कर रही हो, है ना, जो वहां पर इकोनॉमिक एक्टिविटीज अपने सर्वाइव के लिए, अपने कल्चर वैल्यूज को बचाने के लिए कर रही हो, तो ऐसे आपको जो एरिया होगा उसको हम क्या बोलते हैं, ऐसे एरिया को हम बोलते हैं बफर जोन। ऐसे एरिया को क्या बोलते हैं हम लोग, इसको हम लोग बोलते हैं buffer zone. This is known as what, ये कहलाता है हमारा बफर जोन, ठीक है बेटा, ये कहलाता है क्या, it is known as buffer zone, ये बफर जोन कहलाता है। इसके बाद आप सबसे बाहर वाला एरिया जो देख रहे हैं, सबसे बाहर वाला एरिया, ठीक है, यहां पर आपको कुछ घर भी दिख रहे हैं, यहां पर आपको ज्यादा घर दिख रहे हैं, ठीक है। तो ये एरिया जो है, this area is not known as transition zone. ये क्या कहला रहा है, ये ट्रांजिशन जोन कहला रहा है, ठीक है। अगर ट्रांजिशन जोन के बारे में बात करेंगे तो याद रखिएगा biosphere reserve का ये क्या है, आउटर मोस्ट पार्ट होता है, है ना। ये क्या है, सबसे बाहरी, सबसे आउटर पार्ट है ये, और it is the zone of, of cooperation where human ventures and conservation are done in harmony, ठीक है। तो यहां पर वही चीज है, मैंने आपको बताया, यहां पर अलाउड होता है, यहां पर टूरिज्म भी होता है, जैसे इको टूरिज्म है। इको टूरिज्म कहां पर हो रहा है, तो इको टूरिज्म आपका ट्रांजिशन जोन में हो रहा है। जब हम बात करते हैं इको टूरिज्म की, ठीक है, तो इको टूरिज्म कहां हो रहा है आपका, तो आप कहेंगे सर इको टूरिज्म जो है ये हमारा ट्रांजिशन जोन में हो रहा है। कहां हो रहा है, ट्रांजिशन जोन में हो रहा है, ठीक है। इसके साथ साथ it includes settlements, crop lands, managed forest and areas for intensive recreation and other economic uses characteristics of the region. देखिए तो यहां पर आप बेसिकली क्या कर सकते हैं, यहां पर आपके बस्तियां हैं, यहां पर वहां की लोकल कम्युनिटीज जो हैं वो यहां पर रहती हैं, है ना, और लोकल कम्युनिटीज अपने पूरे रिचुअल बिलीफ के साथ, जात खासकर बहुत सारे ट्राइबल्स यहां पर रहते हैं, तो वो अपने रिचुअल बिलीफ के साथ ये जो पूरा एरिया है biosphere reserve, इसको प्रिजर्व करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। साथ ही साथ यहां पर आपको, वहां पर वो लोग आपको क्या मिलेंगे, फार्मिंग करते भी मिलेंगे, तो you will find you know crop lands also, तो यहां पर खेती भी हो रही है, फार्मिंग भी हो रही है। यहां पर आपको मैंने बताया मैनेज फॉरेस्ट, यहां पर वो लोग जो फॉरेस्ट हैं, फॉरेस्ट को बचा के रखते हैं, है ना, वो भी इस, इस जोन में मिल रहा है। प्लस इसके साथ साथ मैंने बताया आपको कि इंटेंसिव रिक्रिएशन, तो यहां पर आपको, अ, बहुत सारा इको टूरिज्म वाला एंगल भी मिल जाएगा, ठीक है।
अब हम लोग अगर बात करें कि biosphere reserve के हमारे फंक्शंस क्या होते हैं, व्हाट आर द फंक्शन, इसके कार्य क्या है, क्या फंक्शन है। तो यहां पर सबसे पहला फंक्शन हमारा देखेंगे आप तो क्या है, आप कहेंगे सर ये कंजर्वेशन है। क्या है भाई साहब? कंजर्वेशन, यही तो है मूल, मूल अगर आप बात करें फंडामेंटल, इसका जो फंक्शन है वो that is what, that is conservation, protection. किसको? तो biosphere reserve क्या करते हैं, managing biosphere reserves, genetic resources, endemic species, ecosystem and landscapes, इनको हम मैनेज कर रहे हैं। जब हम biosphere reserve के बारे में बात करें तो बेसिकली biosphere reserve में हम क्या कर रहे हैं, वहां पर जो आपके जेनेटिक रिसोर्सेज हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, उनको हम लोग प्रिजर्व कर रहे हैं, उनको कंजर्व कर रहे हैं, उनको बचा रहे हैं, देख रहे हैं कि कैसे सस्टेनेबल यूज वहां पर सब चीज का हो पाए, है ना। प्लस एंडेमिक आपकी जो स्पीशीज है जो पर्टिकुलर उस एरिया में पाई जाती है, एंडेमिक स्पीशीज जो पर्टिकुलर उसी एरिया में आपको मिलती है, है ना। जैसे कि नीलगिरी थार, तो नीलगिरी जो है आपका नीलगिरी में ही मिल रहा है नीलगिरी थार, राइट। इसके साथ साथ इकोसिस्टम्स वहां बचाने हैं, चाहे वो टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम हो, चाहे वो वहां पर you know आपका टेरेस्ट्रियल में भी बहुत सारे होते हैं, ग्रासलैंड होता है, हिली रीजन होते हैं आपके, है ना, वहां पर बहुत सारे फॉरेस्ट होते हैं, तो सभी को बचाना, वहां के लैंडस्केप को मैनेज करना, ठीक। It may prevent, it may prevent man animal conflict, ठीक है। ये क्या है, जो मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट है बेसिकली उसको प्रिवेंट कर सकता है ये। जैसे कि death of tiger Avani who was shot dead when she turned man eater, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है कि जो हमारे बहुत सारे ऐसे स्पीशीज हैं जो कि डेडली हो सकते हैं, राइट। तो वहां पर जब मैन और एनिमल के कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं तो उनको ये बचा सकता है, क्योंकि आप, आप उनको प्रिजर्व कर रहे हैं। जो टाइगर है, लायन है, चीता है, लेपर्ड्स हैं, क्रोकोडाइल हैं, इनको आपने क्या कर रखा है, उनको आपने एक एरिया में कंजर्व कर रखा है, ठीक है। तो वहां पर क्या है, उनका प्रोटेक्शन भी हो रहा है, वो लोग हेल्दी लाइफ भी जी रहे हैं। Along with wild life culture, ये देखिए बहुत बड़ी, अलॉन्ग विद वाइल्ड लाइफ तो हम लोग कंजर्व कर ही रहे हैं यहां पर, इसके साथ साथ culture and customs of tribals are also protected. ये बहुत बड़ी चीज है। जो ये आप फॉरेस्ट देख रहे हैं, ये जो biosphere reserve देख रहे हैं, यहां पर बहुत सारे आपको ट्राइब्स मिलते हैं। और ये जो ट्राइब्स हैं बेसिकली, ये ट्राइब्स जो हैं इनके अपने रिचुअल्स हैं, कल्चर हैं, कस्टम्स हैं, उनको भी हमें प्रोटेक्ट करना है, उनके साथ भी छेड़खानी नहीं होनी है। और उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन में भी हमारे बहुत सारे प्रोविजंस हैं, ठीक है। अब हम लोग अगर बात करें दूसरे फंक्शन की, तो दूसरा फंक्शन क्या है, डेवलपमेंट है, ठीक है। तो डेवलपमेंट में आप क्या कर रहे हैं, you are promoting economic and human growth that is sustainable on the social socio culture and ecological level. तो यहां पर आपको क्या करना है, यहां पर आप इकोनॉमिक और ह्यूमन ग्रोथ को तो प्रमोट कर रहे हैं, लेकिन यहां पर एक वर्ड आप यूज रखिएगा, याद क्या है, sustainable, sustainable on socio culture and ecological level.
इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि आप ऐसा यूज करें, आप ऐसा वाइज यूज करें, है ना, जहां पर हमारे जो आप कह सकते हैं जो कल्चर है वो डिस्टर्ब ना हो, जो सोशल हमारा स्ट्रक्चर है उस रीजन का, ट्राइब्स का, वो वहां की लोकल कम्युनिटीज का, वो डिस्टर्ब ना हो। प्लस यहां पर जो इकोलॉजिकल चीजें हैं, इकोसिस्टम जो हमारा है, वहां की स्पीशीज है, वो भी डिस्टर्ब ना हो। तो आप ऐसा प्रमोशन करिए, ऐसी इकोनॉमिक एक्टिविटीज करिए, वहां के लोगों की तरक्की भी हो, वहां पर आपका आर्थिक विकास भी हो, इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी हो, लेकिन आप मेक श्योर करें कि वो सस्टेनेबल हो। ठीक है, it seeks to strengthen the three pillars of sustainable development, social, economic and protection of the environment. ठीक है, तो ये याद रखिएगा आप, एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये जो biosphere reserve है, biosphere reserve हमारे सस्टेनेबल गोल्स हैं। सस्टेनेबल गोल्स में अगर आप देखेंगे बेसिकली तो सस्टेनेबल गोल्स के तीन बहुत बेसिक पिलर है। एक है क्या, सोशल, सोशल आपका जो स्ट्रक्चर है वो हमेशा डेवलप हो, है ना, उसमें कभी भी आप, आप कहें कि लॉस ना हो सोशल डेवलपमेंट में। ठीक है, इसके साथ साथ इकोनॉमिक डेवलपमेंट होता रहे और साथ ही साथ आपका प्रोटेक्शन ऑफ द एनवायरमेंट, आपका जो एनवायरमेंट है उसका वो प्रोटेक्ट होता रहे। तो तीन पिलर है बेसिकली, और इन तीन पिलर्स को हमारा biosphere reserve बचाने की कोशिश कर रहा है, इस पे वर्क करने की कोशिश कर रहा है कि सोशल सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो, इकोनॉमिक सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो और एनवायरमेंटल सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो। ठीक है, आ, इसके साथ साथ एक और आपका फंक्शन है जो कि है क्या, लॉजिस्टिक सपोर्ट। ठीक है, अब ये याद रखिएगा कि एक लॉजिस्टिक सपोर्ट भी ये प्रोवाइड कर रहा है, जैसे कि promoting research activities, environmental education, training and monitoring in the context of local, national and international conservation and sustainable development. तो बेसिकली क्या है, biosphere reserve जो है, जो आप लोग इसको रिसर्च से जोड़ सकते हैं, आप लोग इसको एजुकेशन से जोड़ सकते हैं। तो यहां पर biosphere reserve में क्या हो रहा है, international national you know conservation और जो आपका सस्टेनेबल डेवलपमेंट है उसका लोग रिसर्च कर रहे हैं, उस पर चीजें समझ रहे हैं कि कैसे हम इसको, जो biosphere reserves हैं, biosphere reserves की स्टडी करते हैं लोग जाके, कैसे हमारे वर्ल्ड में इस चीज को अप्लाई करा जा सके, इसके बारे में बात होती है। तो लॉजिस्टिक सपोर्ट भी आपको प्रोवाइड करता है। अब अगर हम लोग बात करें यहां पर इंटरनेशनल बात हम लोगों ने करी है, तो यहां पर एक चीज आ गई क्या, इंटरनेशनल स्टेटस। अगर biosphere reserve के हम इंटरनेशनल स्टेटस को पढ़े, कितने biosphere reserve है, तो आपको डेटा यहां पर मिल जाएगा। ठीक है, यहां पर आपको डेटा मिल जाएगा, लेकिन उससे पहले चीज समझिए, यूनेस्को जो है, यूनेस्को, ये वर्ड याद रखिएगा, UNESCO, UNESCO has introduced the designation, designation biosphere reserve, biosphere reserve for natural areas to minimize conflict between development and conservation. ठीक है, तो ये बेसिकली biosphere reserve क्यों बने हैं? biosphere reserve इसलिए बने हैं कि जो हम डेवलपमेंट के नाम पे अपने इकोलॉजी के साथ, अपने एनवायरनमेंट के साथ हम लोग जो गलतियां कर रहे हैं, खत्म कर रहे हैं अपने एनवायरमेंट को, है ना, डिस्ट्रॉय कर रहे हैं अपने इकोलॉजी को, तो वो बैलेंस एक बना रहे वहां पर कि वहां पर डिस्ट्रक्शन ना हो और डिस्ट्रक्शन के साथ साथ जो आपका डेवलपमेंट है वो भी आपका क्या हो, होता रहे। तो डिस्ट्रक्शन भी नहीं हो रहा है और डेवलपमेंट भी हो रहा है। तो ऐसा कॉन्फ्लिक्ट जो है, ऐसे कॉन्फ्लिक्ट को बैलेंस करने के लिए, कम करने के लिए हमारा क्या बनाया गया है, biosphere reserve बनाया गया है। और ये biosphere reserve जो एक नेचुरल एरिया है, ठीक है, याद रखिएगा आप। Biosphere reserve are nominated by national governments. तो सबसे बड़ी बात क्या है यहां पर, ये याद रखिएगा कि इट इज नॉमिनेटेड, ये नॉमिनेट करा जाता है, नॉमिनेट करा जाता है। और कौन नॉमिनेट करता है, it is nominated by national governments. तो जो आपके किसी भी कंट्री की नेशनल गवर्नमेंट होती है वो इसको नॉमिनेट करती है, which meets a minimal set of criteria under the man and biosphere reserve programme of UNESCO. ठीक है, तो यहां पर आपका याद रखिएगा कि man and biosphere reserve programme of UNESCO जो है, है ना, इसके कुछ आपके मिनिमम सेट ऑफ क्राइटेरियाज हैं जिसके बेसिस पे आप कह सकते हैं हाँ कि वो जो एरिया है, वो जो हमारा लैंडस्केप है, नेचुरल लैंडस्केप है, that is what, that is your biosphere reserve. ठीक है, तो ये हमारा क्या है, ये हम लोग man and biosphere reserve programme के बारे में, इसके बारे में बात करेंगे। एमएबी जो आपका मैप प्रोग्राम है इसके बारे में आगे बात करेंगे। अगर अभी हम लोग बात करें ओवरऑल, तो पूरे वर्ल्ड में ओवरऑल अभी there are 738 biosphere reserve in 134 countries. ठीक है, तो 134 कंट्री में, 134 कंट्रीज में डिस्ट्रीब्यूटेड है कितने, 738 बायोडाइवर्सिटी। ठीक है, इंक्लूडिंग 22, 22 ट्रांस बाउंड्री साइट्स। तो ऐसे बहुत सारे साइट्स हैं बेसिकली जो कि एक कंट्री में नहीं पड़ता है, दो कंट्री या तीन कंट्री में भी पड़ते हैं, तो ऐसे साइट्स भी इसमें इंक्लूडेड हैं 738 में। तो 134 कंट्रीज में 738 biosphere reserve है। ठीक है, दूसरी चीज, there are total 12 biosphere reserves of India which have been recognized internationally under the Man and Biosphere Reserve Program. तो Man and Biosphere Reserve Program जो है, मैप प्रोग्राम जो है, मैप प्रोग्राम ने हमारे कंट्री में 12 biosphere reserves यहां पर डेजिग्नेट कर रहे हैं। ओवरऑल हम लोग इंडिया में 18 biosphere reserve पढ़ते हैं, लेकिन मैप द्वारा जो हमारे मैप है, मैप के अंडर में केवल और केवल 12 आते हैं biosphere reserve. ठीक है, इसमें आपका सबसे पहला हमारा है नीलगिरी, फिर है आपका गल्फ ऑफ मन्नार। अब गल्फ ऑफ मन्नार आप देख सकते हैं कि ये क्या है, ये Asia, south east south Asia का ये पहला मरीन biosphere reserve है, याद रखिएगा, गल्फ ऑफ मन्नार। ठीक है, फिर आपका सुंदरबन, नंदा देवी है, सुंदरबन आप जानते हैं वेस्ट बंगाल में है, नंदा देवी आप जानते हैं उत्तराखंड में है। देन कम्स योर नौकरेक, ठीक है, फिर हमारे नौकरेक वाली रेंज आ जाती है। इसके साथ ही साथ हमारा पंचमढ़ी भी आता है, उड़ीसा का सिमलीपाल भी आता है, अमरकंटक भी हमारा रीजन आ जाता है, ग्रेट निकोबार भी आ जाता है, अगस्त मलई, फिर दक्षिण भारत में हमारे साउथ इंडिया में जो है अगस्त मलाई वो आ जाता है, कंचनजंगा, ठीक है, ये याद रखिएगा कंचनजंगा जो है, कंचनजंगा सिक्किम और नेपाल में पड़ता है, और ये जो है 2018 में, 2018 में हमारा man and biosphere reserve programme में आया। ठीक है, वहीं पर अगर हम लोग बात करें तो सबसे लेटेस्ट हमारा क्या है, सबसे लेटेस्ट है हमारा पन्ना, जो कि मध्य प्रदेश में है। This is latest biosphere reserve including under मैप प्रोग्राम, मैप प्रोग्राम में आया, ठीक है। अब आपका man and biosphere reserve programme है क्या? ये बार बार हम लोग मैप प्रोग्राम बोल रहे हैं, बेसिकली है क्या? तो याद रखिएगा कि इस ये लॉन्च हुआ है 1971 में और उसको लॉन्च करा है किसने? यूनेस्को ने, है ना। तो जो यूनेस्को का man and biosphere reserve programme जिसको मैप बोलते हैं, is an intergovernmental scientific programme, ठीक है। याद रखिएगा यहां पर इंटरगवर्नमेंटल मतलब बहुत सारी कंट्रीज की गवर्नमेंट इसमें इन्वॉल्व है और ये एक साइंटिफिक प्रोग्राम है दैट एम्स टू, जब बोलता हूं मैं साइंटिफिक प्रोग्राम तो साइंटिफिक प्रोग्राम का मतलब नहीं है कि केवल साइंस से जुड़ा हुआ है ये और साइंटिफिक चीजें यहां पर हो रही हैं, नहीं, साइंटिफिक प्रोग्राम का मतलब है कि ये वेल प्लान्ड है, है ना, हर चीज के बारे में एक साइंस है जुड़ी हुई। तो अगर किसी कल्चर को हमें प्रिजर्व करना है, किसी कल्चर को प्रोटेक्ट करना है, तो there is a science behind it, ये चीज है यहां पर, ठीक है। That aims to establish a scientific basis for the improvement of relationship between people and their environment, ठीक है। तो एक साइंटिफिक अप्रोच है, एक साइंटिफिक अप्रोच है जिससे हम वेल प्रूवन रिजल्ट्स आपके अचीव कर सकते हैं, ठीक है। इसलिए ये क्या कर रहा है, ये बेसिकली चाहता है कि जो रिलेशनशिप है, है ना, मैन के बीच में, मैन के बीच में और जो एनवायरनमेंट है उसका, उसके बीच में जो रिलेशनशिप है वो इंप्रूव हो, है ना, वो इंप्रूव हो, ये इसका है। तो MAP combines natural and social sciences, economics and education to improve human livelihoods and the equitable sharing of benefits and to safeguard natural and managed ecosystems, thus promoting, thus promoting innovative approaches to economic development that are socially, culturally appropriate and environmentally sustainable. तो यहां पर यह बात कर रहा है क्या कि एंड में कि ऐसे हमें इनोवेटिव अप्रोच लेके आना है, ऐसे हमें इनोवेटिव होना है कि हमारा इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो पाए, और साथ ही साथ जब हम इकोनॉमिक डेवलपमेंट कर रहे हैं तो हम ये मेक श्योर करें, हम ये मेक श्योर करें कि जो हमारा सोशल और जो कल्चरल स्ट्रक्चर है, ठीक है, वो डिस्टर्ब ना हो, प्लस हमारा एनवायरमेंट जो है वो भी डिस्टर्ब ना हो, सस्टेनेबल वहां पर आपका क्या हो, एनवायरमेंटल प्रोग्रेस भी हो, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें biosphere कंजर्वेशन के बारे में कि biosphere कंजर्वेशन क्या होता है, अभी तक हम लोग biosphere के बारे में बात कर रहे थे, कंजर्वेशन के बारे में बात करें तो यहां पर एक स्कीम है, scheme called biosphere reserve is being implemented by the government of India since 1986, ठीक है। 1986 में यहां पर आपका क्या है, biosphere reserve के नाम पे स्कीम चल रही है, जिस स्कीम में अगर आप लोग बात करेंगे तो फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलती है, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो फाइनेंशियल असिस्टेंट, असिस्टेंस की बात करता है। इसमें यह बोलता है कि हम लोग सेंटर जो है 90-10 के रेशियो में काम करेगा, है ना, मतलब 90% हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट देगी, 10% वहां की स्टेट गवर्नमेंट देगी जहां पर वो पर्टिकुलर biosphere है, ठीक है। लेकिन ये रीजन केवल कहां के लिए है, ये आपका नॉर्थ ईस्ट के जो आपके रीजन है, नॉर्थ ईस्ट के जो रीजन है वहां पर है, प्लस जो हमारे तीन हिमालयन स्टेट्स हैं, जो तीन हमारे हिमालयन स्टेट्स हैं उनके लिए बेसिकली है ये, ठीक है। अब ये जो तीन हिमालयन स्टेट्स हैं, जो तीन हिमालयन स्टेट्स हैं उनके लिए भी है, ठीक है, in the ratio of 60 to 40 to other states for maintenance, improvement and development of certain items. ठीक है, तो बेसिकली जो अदर स्टेट्स हैं उनके लिए 60-40 का रेशियो है, 60% सेंट्रल गवर्नमेंट, 40% वहां की स्टेट गवर्नमेंट देगी, खासकर जैसे प्लेन एरिया मध्य प्रदेश हो गया, उड़ीसा हो गया, है ना, या तमिलनाडु हो गया, केरल हो गया, कर्नाटक हो गया, अदर स्टेट्स के बारे में। लेकिन हिमालय के जो स्टेट्स हो गए आपके, तीन हिमालय के स्टेट्स और जो साउथ नॉर्थ ईस्ट के हमारे स्टेट्स हैं उनके लिए 90-10 का है। The state government prepares the management action plan. याद रखिएगा यहां पर कि स्टेट गवर्नमेंट होती है जो कि प्रिपेयर करती है, ना कि central government. State government, state government prepares the management, management action plan. यहां पर मैनेजमेंट एक्शन प्लान जो है वो स्टेट गवर्नमेंट ले रही है, which is approved and monitored by central MAB committee. ठीक है, याद रखिएगा, मतलब कि जो प्रिपेयर कर रहा है, जो प्रिपेयर कर रहा है आपका मैनेजमेंट एक्शन प्लान, वो तो कौन कर रहा है, वो हमारा स्टेट गवर्नमेंट कर रहा है। लेकिन इसको अप्रूव जो होना है और जो इसको मॉनिटर करेगा वो क्या होगा, वो सेंट्रल में बैठा हुआ, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट में बैठा हुआ। सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या कर रखा है, man and biosphere reserve programme की कमेटी बना रखी है, वो इसको मॉनिटर करेगा। ठीक है, तो ऐसे हम लोग क्या कर रहे हैं, ऐसे हम लोग कंजर्वेशन कर रहे हैं। ठीक है, what can be the way forward, अगर हम लोग बात करें कि कैसे इसको कंजर्व कर सकते हैं, कैसे इस चीज को आगे बढ़ा सकते हैं, तो यहां पर एक चीज याद रखिएगा कि सबसे पहली चीज, land rights of tribals which depend on the forest resources in transition areas must be secured. ठीक है, अब आप जानते हैं ट्रांजिशन एरिया वो एरिया है जहां पर आपके ट्राइब्स फार्मिंग कर रहे हैं, जहां पर ट्राइब्स आपके you know uh, उसको इकोलॉजिकली उसको यूज कर रहे हैं, उस एरिया को, फॉरेस्ट को यूज कर रहे हैं। तो जो उनके एरिया है, जो उनके लैंड राइट्स है, वो उन्हीं का एरिया है यार, वो किसी और का एरिया नहीं। वहां हमेशा वो लोग सदियों से रहे हैं, है ना, तो वहां पर जमीन जायदाद, प्रॉपर्टी, कागजात नहीं थी चीजें। तो ये हमें मेक श्योर करना है कि उनके जो लैंड राइट्स है ना, वो उनसे छीने ना जाए। लैंड राइट जो है उनके, वो क्या रहे, सिक्योर रहे, उनके लैंड राइट्स ना छीने जाए। दूसरी चीज, ठीक है, resources like spices from the reserves of Kerala should be marketed with biosphere reserve tags. ठीक है, तो दूसरी चीज क्या होना चाहिए, हम लोग जो केरला में आप जानते हैं केरला में बहुत सारे स्पाइसेस हैं, वैरायटी ऑफ स्पाइसेस केरला में है, Kerala is basically known for spices. तो वहां पर जो हम लोग केरला के रिजर्व, जो हम लोग वहां की स्पाइसेस यूज कर रहे हैं, तो वहां पर हम लोग एक टैग यूज कर रहे हैं। टैग क्या होना चाहिए, biosphere reserve टैग होना चाहिए, है ना, which will increase their value. वो क्या करेगा, वो उनकी इनकी वैल्यू को इंक्रीज करेगा बेसिकली। ठीक है, अब इसके बाद Munnar, Munnar declaration which suggest that biosphere reserves can be carved out of the desert and Gangetic plain biogeographic zone should also be implemented. तो ये भी एक बहुत बड़ी बात है कि मुन्नार डिक्लेरेशन हुआ। मुन्नार डिक्लेरेशन ने क्या कहा, इन्होंने कहा कि जो biosphere reserve है वो हमारे डेजर्ट और गैंजेटिक प्लेन्स के जो बायोज्योग्राफिक जोन है वहां से भी हमारे क्या हो सकते हैं, biosphere reserve जोन्स निकल सकते हैं, तो उसको इंप्लीमेंट करना चाहिए। ठीक है, तो ये इन्होंने दूसरे एरिया के बारे में बात करी। As the biosphere reserve concept was aimed at sustainable development, the term reserve should be replaced with with suitable word, ठीक है। तो यहां पर बो, बोला जा रहा है कि क्योंकि इसका एम क्या है, इसका एम केवल रिजर्व करना नहीं है चीजों को, इसका एम केवल और केवल चीजों को रोकना संभालना नहीं है, इसका एम यह है कि इसका सस्टेनेबल, यहां पर सस्टेनेबल डेवलपमेंट भी हो, यहां पर आपका इकोनॉमिक ग्रोथ हो, यहां पर आपका सोशल ग्रोथ हो, कल्चरल ग्रोथ हो, एनवायरमेंटल ग्रोथ हो। तो यहां पर सस्टेनेबल वर्ड यूज है, तो रिजर्व को जो है, इस रिजर्व को हमें टर्म्स को चेंज कर देना चाहिए, ऐसा सजेशन है, ठीक है, किसी अच्छे सूटेबल वर्ड से। The government must take strict steps against alien species invading invading various biosphere reserve, example Nilgiri biosphere reserve, ठीक है। तो अब बेसिकली क्या है, बहुत सारे आपके इन्वेजिव एलियन स्पीशीज हैं, और ये केवल और केवल आपके लैंड में नहीं है, ये वाटर में भी है। जैसे कैटफिश, कैटफिश क्या है, इन्वेजिव एलियन स्पीशीज है, कुछ भी खा के रह लेती है, कोई भी गंदगी हो, कुछ भी हो, वो खा के जीव आपका रह लेती है। प्लस वहां के जो इकोसिस्टम है उसको डिस्टर्ब कर देती है, क्योंकि जितने भी वहां पर आपके, आप कह सकते हैं जो न्यूट्रिशंस होते हैं उनको यही कंज्यूम कर लेती है। तो बाकी जो वहां के फिशेज, फिश हैं या वहां बाकी जो मरीन ऑर्गेनिजम्स हैं उनके लिए कुछ बचता ही नहीं है। तो ऐसे आपके इन्वेजिव एलियन स्पीशीज को रोकना चाहिए। ऐसे बहुत सारे ट्रीज होते हैं, है ना, तो ऐसे बहुत सारे ट्रीज होते हैं, ट्रीज को रोकना चाहिए। जो ट्रीज एक बार कहीं गए तो वही फैलते चले जा रहे हैं, बाकी आपका कुछ और आ ही नहीं रहा है। तो जो इन्वेजिव एलियन आपके स्पीशीज हैं इनको रोकना चाहिए। आते कहां से? फॉरेन से आते हैं बेसिकली, या किसी और रीजन से आते हैं और कहीं पर फैल जाते हैं। उसको लगाता कौन है? आदमी ही लगाता है। तो ये रोकना हमें चाहिए, ठीक है। अब अगर हम लोग बात करें यहाँ पर इंडिया के बारे में, इंडिया में biosphere reserves हैं। आप यहाँ पर इंडिया में biosphere reserves देख सकते हैं, ठीक है। तो biosphere reserves आपको यहाँ पर मिलता है you know Nanda Devi के फॉर्म में, कंचनजंगा है। फिर इधर देखेंगे तो डिब्रू सैखोवा है असम में, you have मानस, आप मानस है असम में आपका। मेघालय में आ जाएंगे तो आपका नौकरेक है मेघालय में, ठीक है। अब फिर देखते हैं हम दिहांग दिबांग अरुणाचल प्रदेश में आपका है। Then we have Kutch in Gujarat, Pachmarhi Madhya Pradesh में, पन्ना है मध्य प्रदेश में, ठीक है। फिर हमारा अचानक मार और अमरकंटक वाला जो एरिया है वो है मध्य प्रदेश में। उड़ीसा में सिमलीपाल है, सुंदरबन हमारा वेस्ट बंगाल में है, ठीक है। शेषाचलम जो है आंध्र प्रदेश में है, जहां से रेड सैंडलवुड आपका बहुत फेमस है, ठीक है। नीलगिरी वाला रीजन जो है ये केरल और आपका जो तमिलनाडु वाला रीजन है, प्लस कर्नाटक का भी कुछ एरिया कवर करता है। अगस्त मलाई हो गया आपका केरला में अगेन और तमिलनाडु में, है ना, डिस्ट्रीब्यूटेड है। फिर आपका गल्फ ऑफ मन्नार है। Then we have you know Great Nicobar. तो ये क्या है हमारे 18, ये हमारे 18 biosphere reserve है। ये हमारे क्या है, 18 biosphere reserve है। ये इंडिया के 18 biosphere reserve है। तो अब तो आपको समझ में आ जाएगा कि biosphere reserve कितना इंपॉर्टेंट है। और अगर हम लोग यहां पर अब बात करें हमारे रिजर्व के बारे में, तो सबसे पहले याद रखिएगा 1986 में, डेट याद रखिएगा 1986, कुछ की नहीं सबकी नहीं, कुछ की याद होनी चाहिए, जो पहला है जो आखिरी है। 1986 में आपका नीलगिरी biosphere reserve सबसे पहला biosphere reserve बना। अगर आप देखेंगे यहां पर नीलगिरी biosphere reserve को, ठीक है, तो it is a part of Bandipur, ठीक है। बांदीपुर जो है यहां पर बांदीपुर आपका जो रीजन है जहां पर बांदीपुर नेशनल पार्क भी है, ये बेसिकली आपका नीलगिरी biosphere reserve वहीं का है। अब सोचिए रिजर्व कितना बड़ा है। ये जो आपका नीलगिरी biosphere reserve है बहुत बड़ा है, क्योंकि यहां पर आप देखेंगे तो वेस्टर्न घाट के बहुत सारे एरियाज आ जाते हैं, जैसे कि वायनाड आ जाता है केरल का, नागरहोल आ जाता है, you know, then आपका मुदुमलाई आ जाता है ऑफ your Tamil Nadu, है ना, नीलंबूर आ जाता है, साइलेंट वैली आ जाता है केरल का। तो आप देख सकते हैं यहां पर बांदीपुर खुद कर्नाटक का है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं तमिलनाडु, कर्नाटक, राइट, यहां पर केरल। तो नीलगिरी, नीलगिरी जो कि एक नॉट है, आपने India में मैप में देख रखा होगा। यहां पर अगर हम लोग बात करें इसकी तो यहां पर आप देख सकते हैं this is a knot, यहां पर एक नॉट बना हुआ है जिसमें ऐसे के आपका आता है वेस्टर्न घाट और इधर से आपका ईस्टर्न घाट, इधर से आपका ईस्टर्न घाट है। तो ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट, ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट जो है नीलगिरी में आके मिल रहे हैं। ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट कहां मिल रहे हैं? नीलगिरी में आके मिल रहे हैं। और ये याद रखिएगा कि जो नीलगिरी है इसी वजह से, इसी वजह से एक अच्छी खासी हाइट पे है। नीलगिरी में बहुत सारी आपकी you know top peaks हैं, जैसे डोडा बेट्टा, राइट। यहीं पर केरल का, केरल का अगर आप देखेंगे तो वायनाड वाला रीजन आता है। कर्नाटक का अगर रीजन देखोगे तो जो मैसूर बांदीपुर वाला रीजन है वो रीजन मैसूर बांदीपुर वाला रीजन आ जाता है। और आप जाएंगे इस रीजन में तो देखेंगे हर जगह पे लिखा रहता है कि आप हॉर्न ना बजाएं, हॉर्न ना बजाएं, कार का हॉर्न ना बजाएं, क्योंकि एनिमल की लाइफ डिस्टर्ब हो रही है। तो आप उसी रीजन से आप होते हुए जाते हैं। ये वही नीलगिरी वाला रीजन है, है ना, ये वही नीलगिरी वाला रीजन है जहां पर ऊटी भी है आपका, तमिलनाडु में ऊटी भी है, तो बहुत ही ब्यूटीफुल हिल स्टेशन भी है। तो वहां पर बहुत सारी लोकल कम्युनिटीज भी रहती हैं, यहां पर एलिफेंट्स भी आपको मिलते हैं, ठीक है। तो इस नीलगिरी के बारे में अगर हम लोग बात करें तो याद रखिएगा ये आपके स्टेट जहां जहां पर है, तमिलनाडु में है, केरल में है, कर्नाटक में है, तो आपका एक फैला हुआ बहुत बड़ा क्षेत्र है ये, ठीक है। आप टाइप के बारे में बात करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है ये वेस्टर्न घाट का पार्ट है। किसका पार्ट है? आप सब जानते हैं वेस्टर्न घाट का पार्ट है, ठीक है। और यहां पर अगर आप बात करें की फौना की, तो यहां पर क्या है, नीलगिरी थार मिलता है। नीलगिरी थार यहां की एंडेमिक स्पीशीज है, मतलब ये यहीं मिलती है। इसके साथ साथ यहां पर आपको नीलगिरी टाइगर्स मिलते हैं, प्लस आपको यहां पर लाइन टेल मैकी मिलता है। ये पूरे वेस्टर्न घाट में बेसिकली मिलता है लाइन टेल मैकी, ठीक है। एक टाइप का आपका मंकी होता है लाइन टेल मैकी, ये फैमिली का है, राइट। इसका एरिया आप देखेंगे तो लगभग 5520 स्क्वायर किलोमीटर है, मतलब एरिया वाइज भी काफी बड़ा है, छोटा नहीं है। आप समझ सकते हैं 5520 स्क्वायर किलोमीटर का ये एक रेंज कवर करता है ये, ठीक है। इसके बाद अगर सेकंड हम लोग आते हैं तो यहां पर 1988 में उसके बाद सेकंड नंबर पे जो आपका बना वो भी एन से नाम है नंदा देवी। अब नंदा देवी आप जानते हैं, नंदा देवी उत्तराखंड की टॉप पीक्स हैं, ठीक है, बहुत ऊंची पीक है नंदा देवी। और नंदा देवी कहां पर आता है तो बेसिकली कुछ डिस्ट्रिक्ट हैं, जैसे चमोली डिस्ट्रिक्ट है, पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट है, बागेश्वर डिस्ट्रिक्ट है। ये तीन डिस्ट्रिक्ट उत्तराखंड में पड़ती हैं, ये तीन डिस्ट्रिक्ट जो हैं उत्तराखंड में पड़ती हैं, काफी टूरिज्म के लिए फेमस है। पिथौरागढ़ हो गया, चमोली हो गया, है ना, then your Bageshwar district बहुत ही ज्यादा फेमस है। और याद रखिएगा नंदा देवी biosphere reserve काफी बड़ा है, अगर आप देखेंगे तो 5860 स्क्वायर किलोमीटर, 5860 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। बेसिकली है कहां पर, तो ये उत्तराखंड, उत्तराखंड में है, उत्तराखंड में है यहां पर, ठीक है, यहां पर आपको बहुत सारी bird sanctuaries, wild life sanctuaries, national park मिल जाता है, ठीक है। ये वेस्टर्न हिमालय का पार्ट है, ऑब्वियसली ये वेस्टर्न हिमालय का पार्ट है, क्योंकि ईस्टर्न हिमालय तो आते हैं हमारे कौन से, जो अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड है ना, जो मणिपुर मिजोरम वाला एरिया है वो हमारा ईस्टर्न हिमालय है, लेकिन ये वेस्टर्न हिमालय का पार्ट है। और यहां पर आप याद रखिएगा, यहां पर आपको स्नो लेपर्ड, स्नो लेपर्ड बहुत ज्यादा मिलते हैं। प्लस यहां पर हिमालय और ब्लैक बियर, हिमालयन बियर और ब्लैक बियर आपको यहां पर मिलता है। तो ये दो चीज जो है आपके लिए, ये आपकी की फौना है। उसके बाद अगर हम लोग बात करेंगे यहां पर तो 1989 में हमारा क्या बना, गल्फ ऑफ मन्नार। अब जो गल्फ ऑफ मन्नार है, Indian part of Gulf of Mannar, ठीक है, extending through Rameswaram island in the north to Kanyakumari in the south of Tamil Nadu and Sri Lanka, ठीक है। तो आपका बहुत बड़ा ये रीजन जो आप देख रहे हैं यहां पर, ठीक है, इस रीजन के बारे में अगर हम लोग बात करें तो यहां पर आप देख सकते हैं इस तरफ श्रीलंका है, you have Sri Lanka here, ठीक है। तो ये आप देखेंगे तो ये ये कन्याकुमारी से लेके हमारा यहां तक ये पूरा रीजन जो है, ये पूरा रीजन, ठीक है, ये पूरा रीजन आपका क्या है, गल्फ ऑफ मन्नार वाला है। ये आपका पूरा रीजन जो है, this is Gulf of Mannar, ये हमारा गल्फ ऑफ मन्नार है, ठीक है। तो तमिलनाडु में पड़ता है, ऑब्वियसली बात है, यहां पर तमिलनाडु पड़ रहा है। ये कोस्टल, कोस्टल इकोसिस्टम है, कोस्टल इकोसिस्टम है। यहां पर, यहां पर डुगोंग, ठीक है, डुगोंग यहां का की फौना है, ठीक है, डुगोंग आपने देख रखा है, राइट। डुगोंग जो है आपका, ये यहाँ का की फौना आपकी स्पीशीज है जो कि आपको सी वाटर में मिलती है बेसिकली। इसका एरिया बहुत बड़ा है, है ना, ये 10,500 स्क्वायर किलोमीटर तक फैला हुआ है, एक बड़ा आपका biosphere reserve है। इसके बाद फोर्थ नंबर पे अगर हम लोग बात करें तो फोर्थ नंबर पे 1988 पे ही नौकरेक जो कि मेघालय में है, है ना, और मेघालय में भी ये कहां पर है, वेस्ट गारो हिल्स में है। ये कहां पर है आपका, ये वेस्ट गारो हिल्स में आपका पड़ता है, ठीक है। ये कहां पड़ रहा है, वेस्ट गारो हिल्स में पड़ रहा है। मेघालय के बारे में अगर हम लोग बात करें तो मेघालय ईस्टर्न हिल्स का पार्ट है, ठीक है, ईस्टर्न हिल का पार्ट है। यहां पे रेड पांडा, यहां पे रेड पांडा इसकी क्या है, रेड पांडा इसकी आप कह सकते हैं प्रॉपर यहां की फौना है, है ना। एंड एरिया इसका, एरिया इसका आ, बहुत ज्यादा बड़ा नहीं, नहीं है, ठीक है, 820 स्क्वायर किलोमीटर पे है, लेकिन इन नौकरेक वाला एरिया आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर फिफ्थ आप देखेंगे तो 1989 में सुंदरबन पड़ता है। सुंदरबन बहुत बड़ा एरिया है, सुंदरबन एक वेटलैंड है, है ना, एक वेटलैंड है ये, राइट, रामसार में भी आता है। तो ये आप बना किससे है, तो आप जानते हैं गैंजेस और ब्रह्मपुत्र रिवर सिस्टम के डेल्टा से बना है। तो ये डेल्टा का पार्ट है बेसिकली सुंदरबन, सुंदरबन डेल्टा भी बोलते हैं इसको। वेस्ट बंगाल में, इंडिया वाला रीजन हमारा वेस्ट बंगाल पड़ता है, और यहां पर गैंजेटिक, इसको हम बोलते हैं क्या, गैंजेटिक डेल्टा बोलते हैं। अगर यहां पर बात करें तो आपसे कोई बोले सुंदरबन तो आपके दिमाग में सबसे पहले आता है royal Bengal tiger. Royal Bengal tiger आपके दिमाग में सबसे पहले आता है जब भी आप सुंदरबन को देखते हैं। सुंदरबन का एरिया बहुत बड़ा है, ठीक है, ये biosphere reserve जो है 9630 स्क्वायर किलोमीटर का है, बहुत बड़ा एरिया है यहां पर भी, ठीक है। फिर आता है 1989 में अगेन सुंदरबन के साथ मानस, ये मानस आपका कहां पड़ता है? तो मानस biosphere reserve जो है, यहां पर आपको मानस नेशनल पार्क भी पड़ता है। ये जो मानस biosphere reserve है ये असम में है। कहां पर है? ये असम में है, ठीक है। अब याद रखिएगा आपका कि यहां पर आपको एरियाज याद रखने हैं जो कि इसके अंदर आते हैं, जैसे कि कोकराझार हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद आप देखेंगे तो बोंगई गांव हो गया, है ना। आप देखेंगे बारपेटा है, नालबारी है, कामरूप है, दरांग डिस्ट्रिक्ट है। ये सारे जो हैं असम के पार्ट्स हैं जहां पर आपका मानस biosphere reserve क्या है, फैला हुआ है। ये ईस्टर्न हिल्स का पार्ट है, ये वेस्टर्न हिल्स का जैसे उत्तराखंड पार्ट था, ये ईस्टर्न हिल्स का पार्ट है। और यहां पर आपको एशियाटिक एलिफेंट मिल जाएंगे, एशियाटिक एलिफेंट, ठीक है, एशिया से के जिनका संबंध है एशियाटिक एलिफेंट्स मिल जाएंगे। यहां पर आपको टाइगर मिलेंगे, यहां पर आपको कई सारे टाइगर मिलेंगे। यहां पर आपको एक टर्टल मिलेगा जिसे बोलते हैं हम असम रूफ्ड टर्टल। रूफ मतलब होता है उसकी जो शेल होती है ऊपर, उसको हम लोग बोलते हैं रूफ, तो इसका नाम है असम रूफ्ड टर्टल, ठीक है। यहां पर आपको इसके अलावा हिस्पिड हेयर भी मिलेगा, हिस्पिड हेयर भी मिलेगा, तो अलग किस्म का खरगोश जैसा आपका है ना आ, होता है। फिर आपका गोल्डन लंगूर यहां पर मिल जाता है, पिग्मी हॉग भी यहां मिलते हैं, याद रखिएगा इसमें आपको पिग्मी हॉग भी मिलता है। अगेन यहां पर अगर एरिया देखें तो एरिया उस कंपेरेटिवली उतना बड़ा नहीं है, 2837 स्क्वायर किलोमीटर है यहां पर। इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो काफी पांच साल बाद आपको यहां पर सिमलीपाल को, सिमलीपाल का जो एरिया है ये हमारा biosphere reserve घोषित हुआ। सिमलीपाल बेसिकली क्या है, ये मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट है उड़ीसा में, उड़ीसा में मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। और ये मयूरभंज बेसिकली यहां पर सिमलीपाल के लिए तो है ही, प्लस वहां यहां पर बहुत सारे मिनरल्स भी मिलते हैं, ठीक है, यहां पर मिनरल्स भी बहुत ज्यादा मिलते हैं। तो यहां पर आप एक तरीके से कह सकते हैं कि ज्योग्राफिकली ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां पर आपको इकोलॉजिकल और एनवायरमेंटल यहां पर बहुत सारी स्पीशीज मिलती हैं, प्लस यहां पर आपको बहुत सारे मिनरल्स भी मिलते हैं, ठीक है। ये उड़ीसा में है जो कि डेक्कन पेनिनसुला का पार्ट है। यहां पर याद रखिएगा आपको गौर मिलती है, एक अलग स्पीशीज है, गौर मिलती है, रॉयल बंगाल टाइगर भी है और एशियाटिक एलिफेंट भी है। यहां पर आप देखेंगे तो 4374 स्क्वायर किलोमीटर तक ये biosphere reserve आपका सिमलीपाल वाला फैला हुआ है। इसके बाद अगर हम लोग बात करेंगे यहां पर तो 1998 में आपका है दिहांग और दिबांग, ठीक है। अब दिहांग दिबांग आप नाम से ही सुन के आपको अरुणाचल प्रदेश याद आना चाहिए, क्योंकि ये सियांग वैली जिसको हम दिहांग बोलते हैं और दिबांग रिवर, तो ठीक है, सियांग, सियांग जो है सियांग, सियांग रिवर या जिसको हम बोल रहे हैं क्या दिबांग रिवर, ठीक है, दिहांग रिवर, तो ये बेसिकली ब्रह्मपुत्र जो है अरुणाचल प्रदेश में सियांग के नाम से जानी जाती है या दिहांग के नाम से जानी जाती है, प्लस उसकी एक ट्रिब्यूटरी है दिबांग। तो दोनों की वैली जो है दिबांग की और ब्रह्मपुत्र जो अरुणाचल प्रदेश में जिसको सियांग बोलते हैं उसकी वैली, ये दोनों की वैली में आपको यहां पर biosphere reserve मिलता है अरुणाचल प्रदेश में, ईस्टर्न हिमालय है। यहां पर याद रखिएगा आपको मिशमी टाकिन मिलता है, यहां पर आपको मिशमी टाकिन मिलता है और यहां पर फौना में आपको मस्क डियर मिलता है, मस्क डियर, ठीक है। तो याद रखिएगा यहां पर मस्क डियर और मिशमी टाकिन आपको कहां मिल रहा है, तो ये आपको मिल रहा है हमारा your Dihang and Dibang जो आपका biosphere reserve है वहां। 1999 में आपका पंचमढ़ी biosphere reserve आपका घोषित होता है जो कि मध्य प्रदेश में है, ठीक है। यहां पर आप याद रखिएगा ये बैतूल डिस्ट्रिक्ट है, ये वही बैतूल डिस्ट्रिक्ट है जहां से आपकी सतपुरा रिवर निकलती है, ठीक है। होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट आ जाता है और छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट आ जाता है। तो ये तीन डिस्ट्रिक्ट हैं आपके, बैतूल, छिंदवाड़ा और आपका होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट, जहां पे ये आप कह सकते हैं पंचमढ़ी biosphere reserve फैला हुआ है, है ना। ये पंचमढ़ी biosphere reserve जो है ये याद रखिएगा मध्य प्रदेश में है और ये रीजन जो आपका कहलाता है ये सेमी एरिड रीजन कहलाता है। यहाँ बहुत ज्यादा आपकी रेनफॉल नहीं होती है। यहां पर आपको मिलते हैं फ्लाइंग स्क्विरल और आपको जाइंट स्क्विरल मिल जाते हैं, है ना। ये दो की फौना है, मिलते हैं तो बहुत सारे यहां पर स्पीशीज हैं। ये की फौना है जाइंट स्क्विरल और फ्लाइंग स्क्विरल जो कि यहीं के हैं बेसिकली, ठीक है। इसके साथ साथ यहां पर याद रखिएगा 4981 स्क्वायर किलोमीटर के अप्रॉक्स इसका क्या है, इसका एरिया है। अब हम लोग आते हैं अपने टेंथ biosphere reserve के बारे में और ये 2005 में हमारा डिक्लेयर होता है। देखिए अब आपको कभी-कभी कैसा होता है, कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लेता है यूपी, UPSC कि वो अरेंज करने को बोल देता है कि इनके क्रोनोलॉजी में, इनके जब ये फॉर्म हुए उनकी क्रोनोलॉजी अरेंज करिए। तो कभी कभार ऐसे क्वेश्चन भी आ जाते हैं, या हो सकता है मैच द फॉलोइंग आ जाए ईयर वाइज ही, कि आपका यहां पर दिया हुआ है, ठीक है, यहां पर दिया हुआ है आपका कि अचानक मर आपका अमरकंटक biosphere reserve, तो अमरकंटक बायोस्फीयर के आगे 2005 दिया हुआ है, तो वो पेयर क्या हो जाएगा, पेयर करेक्ट हो जाएगा। ऐसी और पेयर हो सकते हैं, दो पेयर सही हो, तीन पेयर सही हो, तो आजकल ये नए क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो ऐसे आपके पेयर आ सकते हैं। तो ईयर आपको याद होना चाहिए, सीक्वेंस याद होना चाहिए, ठीक है। यहां पर याद रखिएगा अनूपपुर हो गया, डिंडोरी हो गया, बिलास डिस्ट्रिक्ट, बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट हो गया छत्तीसगढ़ का और मध्य प्रदेश का। तो यहां पर ये दो राज्यों में पड़ता है, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के राज्य में पड़ता है, ठीक है। ये याद रखिएगा मैकाल हिल, जिसको मैकाल हिल बोलते हैं, मैकाल की सबसे जो आप कह सकते हैं हाईएस्ट पीक है वो अमरकंटक है। यह अमरकंटक रेंज जो है biosphere reserve इसलिए भी है क्योंकि यहां से दो रिवर्स आपकी बेसिकली निकलती हैं। अमरकंटक से दो रिजर्व निकलती, दो नदी निकलती है, एक आपका नॉर्थ में जाती है सोन और एक वेस्ट में जाती है जिसको हम नर्मदा रिवर बोलते हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ मैकाल के और भी पार्ट्स हैं जहां से आपकी मैकाल जो हिल्स है, मैकाल के हिल्स के साउथ ईस्टर्न पार्ट से, साउथ ईस्टर्न पार्ट से इसका जो एक्सटेंशन है सिहावा रेंज एक्सटेंशन, वहां से आपकी महानदी निकलती है। तो ये रीजन जो है, ये रीजन आप कह सकते हैं कि फ्लोरा फोना के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहां पर याद रखिएगा आपको कि फोर हॉर्न्ड एंटीलोप मिलते हैं, तो यहां पर चार सींग वाले आपको एंटीलोप मिल रहे हैं बेसिकली, ठीक है। यहां पर आपको इंडियन वाइल्ड डॉग मिल रहे हैं। आप वाइल्ड डॉग तो आपने देख रखा है, अफ्रीका में बहुत सारे वाइल्ड डॉग हैं। यहां पर इंडियन वाइल्ड डॉग्स आपको मिलते हैं। यहां पर आपको सारस क्रेन मिल जाते हैं, यहां पर व्हाइट रम्ड वल्चर्स मिल जाते हैं, यहां पर आपको सेक्रेड ग्रूव बुश फ्रॉग मिल जाता है, ठीक है। तो यहां पर याद रखिएगा ये कुछ इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट आपके की फौना है जिसको आपको याद रखना है। ये एरिया अगर देखेंगे तो 3835 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है। अब हम लोग आएंगे तो बहुत बड़ा एरिया है, 2008 में इसको बोला गया biosphere reserve. ये है great Rann of Kutch, it is a very big big area, ठीक है, लार्ज एरिया है ये। यहां पर आपका कच्छ आता है, कच्छ के साथ साथ मोरबी आता है, मोरबी के साथ साथ यहां पर आपका सुरेंद्र सुरेंद्र नगा और सुरेंद्र नागर और यहां पर आपका पाटन डिस्ट्रिक्ट आता है। ये सब गुजरात के डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। यहां ये याद रखिएगा इंडिया का लार्जेस्ट biosphere reserve है, ये इंडिया का जो है लार्जेस्ट biosphere reserve है। कौन सा? तो आप कहेंगे ग्रेट रण ऑफ कच्छ। 2008 में, हालांकि ये 2008 में इसको डिक्लेयर करा गया है। ये गुजरात में है और ये डेजर्ट टाइप है, ये डेजर्ट टाइप है, ठीक है, ये डेजर्ट टाइप है। यहां पर बहुत ज्यादा प्लांट्स नहीं है। जब हम यहां टाइप बात कर रहे हैं तो ये it is not a desert but ये डेजर्ट टाइप है, ठीक है। यहां पर आप याद रखिएगा इंडियन वाइल्ड एस मिलते हैं। यहां पर क्या मिलते हैं? इंडियन वाइल्ड एस, ठीक है। तो आपके जो भारतीय जंगली गधे हैं वो बेसिकली यहां मिलते हैं। और आप देख सकते हैं यहां पर कि ये कितना बड़ा एरिया है, है ना, 12,454 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। इसके बाद 2019 में अगर आप देखेंगे तो यहां पर आपका कोल्ड डेजर्ट आ जाता है। ये कोल्ड डेजर्ट बेसिकली कहां का है? ये कोल्ड डेजर्ट है हमारा लद्दाख के नीचे जो हिमाचल प्रदेश है वहां पर ये कोल्ड डेजर्ट है। कोल्ड डेजर्ट आपका जो है इसमें आपका पिन वैली नेशनल पार्क आ जाता है, है ना। पिन वैली नेशनल पार्क बहुत फेमस नेशनल पार्क हिमाचल प्रदेश का है, उसके सराउंडिंग्स आ जाते हैं इसमें। इसके साथ साथ यहां पर आपका चंद्रताल हो गया, सरचू और किबर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया, ये भी आ जाता है। तो मैंने बताया एक biosphere reserve में बहुत सारे आपकी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज होती हैं। यहां पर आपके कोर में क्या होता है, एक नेशनल पार्क होता है, ठीक है, दो तीन भी नेशनल पार्क हो सकते हैं। इसके साथ साथ हम लोग देखेंगे तो हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश में पड़ता है, वेस्टर्न हिमालय में पड़ता है, और यहां पर आपका स्नो लेपर्ड है और इसका भी ठीक ठाक एरिया है, 7770 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है। फिर हम लोग अगर बात करें हम लोग 2000 की, तो 2000 में कंचनजंगा नेशनल पार्क, ठीक है, कंचनजंगा नेशनल पार्क जो है it is a part of Kanchenjunga, ठीक है, ये सिक्किम में बेसिकली है, ये सिक्किम में पड़ रहा है। अब कंचनजंगा बहुत बड़ा है, नेपाल में भी है, इंडिया में भी है, तो सिक्किम वाला जो इंडिया का पार्ट है वहां पर ये पड़ रहा है। ईस्ट हिमालय में आता है, यहां पर भी स्नो लेपर्ड मिलता है। प्लस यहां पर याद रखिएगा, यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज कि रेड पांडा यहां पर मिलता है। यहां इंपॉर्टेंट चीज क्या याद रखनी है आपको, रेड पांडा है। इसका एरिया बहुत ज्यादा नहीं है, 2620 स्क्वायर किलोमीटर है, क्योंकि कंचनजंगा का एक ही पार्ट जो है ये biosphere reserve में हमने माना है। और रेड पांडा यहां पर स्पेशलिटी है, स्नो लेपर्ड तो होता ही है आपके टॉप वाले एरिया में। 2001 में जो है अगस्त मलाई biosphere reserve आपका घोषित होता है। ये biosphere reserve जो है ये आपका केरल और तमिलनाडु में दो राज्यों में डिस्ट्रीब्यूटेड है, टू स्टेट्स में इसका क्या है एक्सटेंशन, दो स्टेट में इसका है, ठीक है। यहां पर अगर हम लोग बात करें तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर पेपारा हो गया, शेंडरूम हो गया, है ना, तो पेपारा और शेंडरूम लाइट लाइफ सेंचुरीज है, उसके आसपास के जो एरियाज हैं।
वहां पर यह पड़ता है आपका। तो यहां पर आपके कौन से पड़ते हैं, पेपारा और शेंडोनुम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पड़ता है। ये नाम आपको याद रखने हैं क्योंकि क्वेश्चन में आ सकता है, क्या क्वेश्चन में पूछा जा सकता है अगस्त मलाई biosphere reserve के बारे में, तो आपको पूछ सकते हैं कि पेपारा और शेंडोनुम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है इसी के अंडर में आता है, तो आंसर इज यस, ठीक है। पेपारा और शेंडोनुम जो आपका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है that comes under your Agasthyamalai. ये वेस्टर्न घाट का पार्ट है और यहां पर भी आपको नीलगिरी थार मिलता है क्योंकि ये बहुत पास है नीलगिरी biosphere reserve के, यहां पर भी मिलता है और यहां पर एशियाटिक आपको एलिफेंट मिलता है। इसके अगर आप देखेंगे स्क्वायर किलोमीटर तो अराउंड 3500 स्क्वायर किलोमीटर इसका है, ठीक ठाक है। अब यहां पर याद रखिएगा कि यहां थोड़ा सा सीक्वेंस आपका यहां पर हम लोग ने थोड़ा सा सीक्वेंस आप इसको मैच कर लीजिएगा, ठीक है। 1989 में यहां पर हम लोग देखते हैं ग्रेट निकोबार biosphere reserve है, ठीक है। ये अंडमान और निकोबार में पड़ता है, ठीक है, आइलैंड है और यहां पर सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल है, 885 स्क्वायर किलोमीटर है, बहुत बड़ा नहीं है यहाँ पर, ठीक है। इसके साथ साथ आप देख सकते हैं कि डिब्रू सैखोवा, ये भी 1997 में पड़ा था, इसको अरेंज कर लेना तुम लोग जब अपने अरेंज कॉपी में लिखोगे तो, ठीक है। आपका डिब्रूगढ़ का है, ठीक है, प्लस ये आपका तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट का है। किसका है ये? तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, असम के ईस्टर्न आपके हिल्स में। यहां पर अगर हम लोग बात करेंगे तो व्हाइट विंग वुड डक मिलती है, है ना, व्हाइट विंग्ड वुड डक आपकी है, फेमस है। यहां पर आपके वाटर बफेलोज हैं, यहां पर ब्लैक ब्रेस्टेड पैरेट बिल आपको मिलती है, यहां टाइगर्स हैं और यहां पर केप्ड लंगूर हैं। छोटा सा एरिया है 765 स्क्वायर किलोमीटर का, ठीक है। फिर इसके बाद बात करेंगे 2010 में अगर हम वापस आ जाते हैं तो यहां पर सेचाचलम हिल्स हैं, ठीक है, बहुत फेमस हो गया है सेचाचलम हिल्स, पुष्पा मूवी सबने देखी है, है ना। तो सेचाचलम हिल्स रेंज जो है ये क्या करता है, चित्तूर और आपका कड़ापा जो डिस्ट्रिक्ट है आंध्र प्रदेश का, है ना, ये उसको कवर करता है। ये शेषाचलम जो हिल्स हैं, ये शेषाचलम हिल्स ही हैं जहां पर आपको तिरुपति बाला जैसे जो श्राइन है आपका टेम्पल है वो मिलता है। ये ईस्टर्न आपके ईस्टर्न घाट्स का पार्ट है, ईस्टर्न घाट हिल्स हैं ये, ठीक है। यहां पर याद रखिएगा आपको स्लेंडर लोरिस यहां मिल जाता है। क्या मिलता है? स्लेंडर लोरिस यहां मिल जाता है, है ना। एंड याद रखिएगा four seven four thousand seven hundred fifty five square kilometre आपका ये फैला है रीजन। यहां पर 2011 के बारे में अगर हम लोग बात करें तो यहां पर आपका क्या है, पन्ना, पन्ना, पन्ना हम लोग ने देखा कि लेटेस्ट हमारा है। पन्ना जो है आ, किसका पार्ट है तो आप जानते हैं पन्ना हो गया, छतरपुर डिस्ट्रिक्ट हो गया, ये सब मध्य प्रदेश में पड़ता है, ठीक है। यहां पर आपको याद रखिएगा कि मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट मिलते हैं। यहां पर आपको मॉइस्ट मतलब कि नमी वाले डेसिडियस फॉरेस्ट मिलते हैं। यहां पर आपको क्या मिल जाते हैं, बंगाल टाइगर मिल जाते हैं, है ना। यहां पर आपको चिंकारा मिल जाता है, चिंकारा मिलता है आपको यहां पर। नील गाय यहां पर है, यहां सांभर है, यहां पर स्लॉथ बियर है। और इसका एरिया जो है, ये एरिया है 98। ठीक है, तो हम लोग अगर देखें तो हम लोग ने ये रीजन्स थे, ये रीजन्स थे पूरे India में, आप देख सकते हैं ये रीजन्स हैं जिनको हम लोग ने कवर कर लिया और हम लोग ने अपने जो biosphere reserve है India के वो देख लिए। मैं प्लस हम लोग ने ये भी देख लिया कि biosphere reserve होता क्या है। ठीक है, यहां पर कौन कौन सी स्पीशीज मिलती हैं, biosphere reserve के फंक्शंस क्या होते हैं, राइट, biosphere reserve Designation जो है वो कौन देता है, कब दिया, कब लॉन्च हुआ, तो हम लोग ने पूरी स्क्रूटनी कर ली है। I hope इसको अगर आप एक वन शॉट में प्रिपेयर कर लेते हैं, नोट्स बना लेते हैं, तो आपका इसमें अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो बाहर से नहीं आएगा एंड ये लेक्चर आपको बहुत फ्रूटफुल होगा। तो इतना ही दोस्तों आज के लिए, ऐसे ही बहुत अच्छे वन शॉट वीडियोस हम लोग लेके आएंगे। तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.